पश्चिम रेलवे भारतियर रेल की अगणी रेलवे है इसका अतीत बहुत गोरवशाली है 1855 में बॉम्बे बरोडा एंड सेंट्रल इंडिया कमपनी का जन्म गुजरात में अंकलेशवर से उत्राण था 29 मील ब्रॉड गेज ट्रैक के निर्मान के साथ हुआ पहली नेरो गेज लाइन मियागाम और दभोई के बीच 1862 में बिचाई गई कपास के फलते भूलते व्यापार के कारण गुजरात से मुंबई तक रेलवे लाइन की जरूरत महसूस हुई 28 नवंबर 1864 को मुंबई में वेस्टन लाइन बर पहली ट्रेन गुजरात से ग्रांट रोड स्टेशन पहुँची इस प्रकार गुजरात के साथ बॉम्बे की सीधी कनेक्टिविटी के एक नए युग की शुरुआद हुई फोर्ट और कोलाबा के लोगों की मांग को ध्यान में रखते हुए इस लाइन को मरीन लाइन्स के निकट बैक बे तक बढ़ाया गया BB&CI की स्टीम लोकल ट्रेन 12 अप्रेल 1867 को विरार और बैक बे के बीच प्रतेक दिशा में एक ट्रेन के साथ शुरू की गई थी 1870 से लेकर 1876 के बीज कई स्टेशन की शुरुवाद की गई चर्च गेज स्टेशन का उधगाटन 1957 में हुआ प्रारंब में लोकल ट्रेनों को भाब के इंजिनों द्वारा संचालित किया जाता था और इसमें तीन कोज ही होते थे इलेक्रिफिकेशन होने के साथ स्टीम इंजिनों की जगए इलेक्रिक ट्रेने लेने लगी इन ट्रेनों की लोकप्रियता में व्रिथी और बढ़ती मांगों को पूरा करने के लिए तीन कोज से शुरू हुई लोकल ट्रेने 6, 9, 12 और 15 कोजों की हो गई BB NCI Railway Company के लिए 1920 के दशक में नई वास्तुकला के दो भवनों की योजना बनाई गई इन में से एक चर्च गेट में मुख्याले भवन तो दूसरा बैलासिस रोड का नया टर्मिनल बॉम्बे सेंट्रल था 1917 से 1921 के पीच रेल नेटवर्क के विस्तार के कारण रेलवे ट्रेकों के दोहरी करण एवं चोहरी करण के साथ ही कई मसबूत पुलों का निर्मान किया गया पहली इलेक्ट्रिक लोकल ट्रेन सेवा का उदगाटन 5 जनवरी 1928 को मुंबई के गालिन गवर्नर सर लेसली विलसन दवारा किया गया पशिम रेलवे अपने वर्तमान स्वरूप में 5 नवंबर 1951 को अपनी पूर्ववर्ती, बॉमबे, बडोदा और सेंट्रल इंडिया रेलवे कमपनी के सौराश्र, राजपुताना और जैपुर जैसे अन्यस्टेट रेलवेस के विले के फल स्वरूप आई समाजिक और आर्थिक गदिवीधियों का केंद्र रही पशिम रेलवे की इस विकास गाथा में रेलकर्मियों के करमटता का प्रमुक योगदान रहा, जिससे भारतिय रेलवे में हम कई क्षेत्रों में प्रथम रहे सम्रद अतीत वाली पशिम रेलवे स्वतंत्रता आंदोलन की वाहग रही, तो वहीं दूसरी ओर हमारी उपलब्धियों के सफर में गणमान्य विक्तियों का भी साथ और प्रोचसाहन मिला पशिम रेलवे का अतीत जितना गौरव शाली है, भविश्य भी उतना ही उजवल भी है गाधिनगर स्टेशन का आधुनिक स्वरूप में हो रहा पुनरविकास, विश्व की सबसे बड़ी प्रतिमा, स्टैच्य ओफ यूनिटी को रेल लाइन से जोडने है तू, केवडिया स्टेशन का निर्मान, सेवा, गती, प्रगती और आधुनिकी करण का 79 सालों का सफर ज ग्रांटर